आज हम पढ़ेंगे भारत के भू आकृतिक प्रदेशों के बारे में एक सामान्य जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करेंगे। तो भारत के जो भू आकृतिक प्रदेश हैं उनको छह भागों में बांटा गया है। कौन कौन से? पहला है उत्तर तथा उत्तर पूर्वी हिमालय, दूसरा है उत्तर भारत का मैदान, तीसरा है भारतीय मरुस्थल, इसके बाद नीचे आ जाइए, चौथा है प्रायद्वीपीय पठार, पांचवा है तटीय मैदान और छठा है भारत के द्वीप समूह। अब इन सभी भूआकृतिक प्रदेशों को एक एक करके हम भारत के मानचित्र पर देख लेते हैं, जिससे भारत के मानचित्र पर हमें इनकी स्थिति का ज्ञान हो जाएगा। तो पहला है हमारा उत्तर तथा उत्तर पूर्वी हिमालय। अब देखिए इसके अंतर्गत कौन कौन से राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश आ रहे हैं। लद्दाख आ रहा है, जम्मू कश्मीर आ रहा है, हिमाचल प्रदेश आ रहा है, उत्तराखंड आ रहा है, इधर पूर्व में अरुणाचल प्रदेश आ रहा है, नागालैंड आ रहा है, मणिपुर आ रहा है, मिजोरम आ रहा है और त्रिपुरा आ रहा है। तो ये सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश इस भूआकृतिक प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। उत्तरी तथा उत्तर पूर्वी हिमालय भूआकृतिक प्रदेश में प्रमुख पर्वत श्रेणियाँ, ऊंची ऊंची पर्वत चोटियाँ, दर्रे, घाटियाँ आदि मिलते हैं। अब हम देखते हैं दूसरा भूआकृतिक प्रदेश जो है उत्तरी भारत का मैदान। उत्तरी भारत का मैदान जो है इसके अंतर्गत देखिए कौन कौन से राज्य आ रहे हैं। पंजाब आ रहा है, हरियाणा आ रहा है, उत्तर प्रदेश, बिहार और असम इसके अंतर्गत आते हैं। इस मैदान में भूमि बहुत उपजाऊ मिलती है, जिस कारण यहाँ जनसंख्या घनत्व भी अधिक मिलता है। यह मैदान सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र तथा उनकी सहायक नदियों के द्वारा निर्मित है। इसके बाद हम देखते हैं तीसरा भूआकृतिक प्रदेश है भारतीय मरुस्थल। तो भारतीय मरुस्थल का ज़्यादातर भाग पश्चिमी राजस्थान में फैला हुआ है। कुछ थोड़ा भाग इसका दक्षिणी पंजाब और उत्तरी गुजरात के अंतर्गत भी आता है। भारतीय मरुस्थल में जनसंख्या घनत्व कम मिलता है और इसे थार का मरुस्थल भी कहते हैं। चौथा भाग है प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीपीय पठार देखिए भारत का दक्षिणी भाग है ये और भारत का प्राचीनतम भाग भी है। इसके अंतर्गत मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड, ओडिशा का कुछ भाग, इसके बाद आप देखिए गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ये सभी राज्य इसके अंतर्गत आते हैं। प्रायद्वीपीय पठार खनिजों की दृष्टि से बहुत ही समृद्ध है, यहाँ खनिज अधिक मिलते हैं। इसके बाद पांचवा भाग है तटीय मैदान। तटीय मैदान को दो भागों में बांटते हैं, एक है पश्चिमी तटीय मैदान और एक है पूर्वी तटीय मैदान। तो पश्चिमी तटीय मैदान के अंतर्गत गुजरात का तटीय गुजरात का तटीय एरिया, महाराष्ट्र का तटीय एरिया और गोवा का तटीय इलाका आता है और नीचे देखें तो इसमें कर्नाटक का तटीय क्षेत्र और केरल का तटीय क्षेत्र आता है। ये सब आते हैं पश्चिम तटीय मैदान में। और पूर्वी तटीय मैदान के अंतर्गत अगर हम देखें तो आता है आपके तमिलनाडु का तटीय क्षेत्र, आंध्र प्रदेश और ओडिशा का तटीय मैदान, ये इसके अंतर्गत आता है। छठा भू आकृतिक प्रदेश है भारत का, भारत के द्वीप समूह। तो भारत के द्वीप समूह में आप देखिए यह है लक्षद्वीप जो अरब सागर में है। इसके बाद इधर बंगाल की खाड़ी की तरफ है आपके अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। इसके अलावा दो तीन छोटे मोटे द्वीप और आते हैं जो हम जब द्वीप समूह के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे तब देख लेंगे। अब ये हमने सामान्य परिचय प्राप्त कर लिया है भारत के भू आकृतिक प्रदेशों का। अब एक एक भू आकृतिक प्रदेश का हम अध्ययन विस्तार से करेंगे। तो जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम अध्ययन करेंगे उत्तरी तथा उत्तर पूर्वी हिमालय के बारे में। तो that's all from this video, thank you.